Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं मुग़ल साम्राज्य की। तो हिस्ट्री में क्या है कि जो कुछ चीज़ें हैं वो हमें याद नहीं हो पाती हैं। तो अगर मैं पूरे एक काल की बात करूँ, किसी भी काल को अगर हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, तो उसका सबसे पहले हमें एक स्ट्रक्चर बनाना होता है। अभी तक इससे पहले भी हमने जो भी चीज़ें की हैं, आ, क्योंकि बहुत सारा सारा सिलेबस है, तो स्ट्रक्चर बना के आप लोग तैयार कीजिए। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक क्लियर कट आइडिया दे देता हूँ कि आपको शुरुआत कैसे करनी है। जैसे पिछले वाले में हमने टोटली पिक्चराइजेशन मेथड यूज किया था, राइट। तो इसमें हमें क्या करना है, एक स्ट्रक्चर वाइज करना है। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि बिल्कुल रट देंगे, जो मुग़ल सम्राट हैं सबको रट देंगे, ठीक है। उसके बाद जैसे बाबर की कुछ लड़ाइयाँ हैं, हुमायूं की कुछ लड़ाइयाँ हैं और अकबर की कुछ लड़ाइयाँ हैं, ठीक है। जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब ये बाद हम कम हैं, लेकिन जो बाबर और हुमायूं की हैं या अकबर की लड़ाइयाँ हैं उनको हम देखेंगे। बाबर और हुमायूं की लड़ाइयाँ ज़्यादा पूछी जाती है। यहाँ जो है, यहाँ से स्थापत्य आप लोगों को पूछा जाएगा। तो आप लोगों को करना क्या है कि सबसे पहले तो जो मुग़ल सम्राट हैं उनका उनके नाम आप लोगों को बहुत अच्छे से रट लेने हैं, क्योंकि जब यहाँ पे आपका अगर कन्फ्यूजन रहा कि कौन किसके बाद आया और कौन कहाँ रहा, तो उससे क्या होगा कि आप लोगों को बाद के फैक्ट याद करने में मुश्किल होगी। तो आप लोगों को ये याद कर लेने हैं। उसके लिए आप लोगों का फॉर्मूला है भाजी सब्जी फॉर माँ साहब। बहुत फेमस फॉर्मूला है, बहुत लोग इसे यूज़ करते हैं और मैंने भी इसे ही यूज़ किया था जब मैं बेसिक इसे शुरू कर रहा था। तो एक एक करके इसको देख लेते हैं कि कौन सी चीज़ें कहाँ पर हैं। बी से तो हो गया आपका बाबर, ठीक है। तो बाबर की ही जीत के बाद आप लोगों का क्या होता है, मुगल साम्राज्य की शुरुआत होती है, इसलिए बाबर सबसे पहले हैं। उसके बाद है आपका भाजी। तो आपको याद रखना है कि ये जी है, ये जी है, तो ये बाकी चीज़ें एक एक करके हैं, बाकी यहाँ पर जी में आप लोगों को याद रखना है। फॉर में आपका फर्रुख सियर है, ठीक है। तो एच से हो गया आपका हुमायूं, ए से हो गया आपका अकबर, फिर आपका जी से जहांगीर हो गया, उसके बाद एस से हो गया आपका शाहजहां। तो शाहजहां के बाद आता है आपका ए से औरंगजेब, बी से आपका बहादुर शाह, और फिर आता है आपका जहांदर शाह जी से, ठीक है। फॉर से आगे आपका फर्रुख सियर, माँ साहब मोहम्मद शाह, अहमद शाह, आलमगीर शाह, शाह आलम द्वितीय और अकबर द्वितीय, और बी से फिर बहादुर शाह जफर जो लास्ट रहा। अब इसको जब आप लोग याद करेंगे तो आपको ऐसा नहीं है कि बहुत क्विकली इससे आप लोगों को स्किप कर जाना है और इसके बाद मीन्स और चीज़ें पढ़नी शुरू कर देनी है। सबसे पहला आपका जो टारगेट है, जो एम है, वो यही वाला है कि आपको ये जो नाम है ये बिल्कुल याद हो जाने चाहिए, सीक्वेंस से याद हो जाने चाहिए, ठीक है। आप लोग ये भी कर सकते हैं, एक अपने लिए गेम भी बना सकते हैं कि छोटे-छोटे पीसेस बना लीजिए और उसमें लिख लीजिए सारे नाम, और उन्हें क्या कर लीजिए आप कि चीज़ें बाद में क्या कर लेंगे आप, उनको सीक्वेंस से लगाने की कोशिश कीजिए, तो इजीली हो जाएगा ये आपका, ठीक है। तो ये हो गए आपके पूरे नाम। अब नाम के साथ अब मुग़ल साम्राज्य का जो स्थापना हुई थी वहाँ से हम शुरुआत कर रहे हैं। तो सबसे पहले जैसा मैंने आप लोगों को कहा कि आप आप लोगों को नाम याद होंगे, तो आप लोगों ने देखा था सबसे पहले आपका बाबर। बाबर ने कब से कब तक किया था? 1526 से 1530 तक। ये आपके कितने साल हो गए? आपके चार साल। ये भी आपको याद रखना, ठीक है। 26 में शुरुआत हुई थी और चार साल आप लोगों को याद रहेगा तो आप लोगों को ऑटोमेटिकली पता रहेगा कि 30 तक ये हुआ था। भारत पर उसे निमंत्रण किसने दिया था? ये देखिए यहाँ पर, इसे आप पिक्चराइजेशन से याद रखेंगे कि यहाँ पर क्या लिखा था। तो यहाँ पे आप लोगों को लिखा है कि जो भारत पर उसे आक्रमण का नियंत्रण दिया था तो वो पंजाब के सूबेदार दौलत खां था, आलम खां था और इब्राहिम लो, जो इब्राहिम लोदी जिसका नाम था, ठीक है, का चाचा था। तो और उसके साथ में क्या था? राणा सांगा। तो तीन तीन हो गए आप लोगों के, आलम खां लोदी, दौलत खां और राणा सांगा। और इब्राहिम लोदी का वो चाचा था, कौन था? आलम खां। फरसाना की गद्दी कब मिली थी उसको? सॉरी फरगना की गद्दी। तो फरगना की गद्दी मिली थी उसे 94 में और 1504 में उसने काबुल पर शासन कर लिया था। अब यहाँ पर गेम क्या हुआ कि लोगों ने सोचा था कि हम आ, बाबर को अपने यहाँ पर भारत में बुलाते हैं, उससे जीत जाएंगे और फिर फाइनली क्या होगा कि बाबर वापस चला जाएगा। लेकिन जब भी कोई शासक इंडिया में आया तो उसने यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें देखी। यहाँ पे जो हम कहें कि पैसे की कमी नहीं थी, सोने की कमी नहीं थी, खाद्यान्न की कोई, फूड की कोई कमी नहीं थी। तो बाबर कोई भी शासक यहाँ पर जीतने के बाद वापस क्यों जाएगा, और जबकि उसे पता है कि ये तीनों क्या हैं, वीक हैं। तो फिर बाबर यहीं ठहर गया। तो जो लड़ाई हुई थी वो हुई थी आपकी पानीपत का प्रथम युद्ध। वो कब हुई थी? 1526 को। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाबर ने जो पानीपत का युद्ध जीता था इक्कीस अप्रैल आपका 1526 को, वो किस वजह से जीता था? तो उसने एक युद्ध प्रणाली यूज की थी, तुगलमा तुलगामा सॉरी, और तुगलमा भी इसे लिखा जाता है बहुत जगह। तो तुलगामा युद्ध पद्धति, और उसने यहाँ से स्टार्ट की थी तोपों का का प्रयोग। तो सबसे पहले तोपों का प्रयोग किसने किया था? वो किया था आपका बाबर ने। कब किया था? पानीपत के युद्ध में किया था। और यहाँ जो हुआ था, आपका जो युद्ध हुआ था वो आपका बाबर का इब्राहिम लोदी के साथ में हुआ था। यहाँ पे आप प्लस की जगह आप लोग इसे याद कर लें कि जो युद्ध हुआ था वो किसके साथ में हुआ था, इब्राहिम लोदी के साथ में हुआ था। अभी मैं आप लोगों को एक फार्मूला है, यूनिक फार्मूला, मैंने ही उसे खुद बनाया था, तो आप लोगों को याद रखना है। अभी वैसे इसी के साथ मैं आप लोगों को उसके सारे युद्ध याद करवा दूंगा, जो शॉर्टकट तरीके से याद करना है आप लोगों को, ठीक है। तो इब्राहिम लोदी के साथ में हुआ था और बाबर क्या हो गया था, विजय विजयी हुआ था। तो यहाँ से फिर 1526 से शुरू हुआ गया हो गया था। अकबर ने अपनी एक आत्मकथा भी लिखी थी, वो उसका नाम क्या था, बाबर नामा। अकबर की जो मृत्यु हुई थी वो आगरा में हुई थी और उसका मकबरा जो है वो काबुल में था, ठीक है। उसे बाग लगाने का शौकीन था और उसने आगरा में एक बाग लगवाया था जिसे आधुनिक उसमें आराम बाग कहा जाता है। ताश का खेल व कबूतरों के खेल की शुरुआत भी बाबर ने ही करवाई थी। अब उसने कुछ युद्ध लड़े हैं और साथ ही साथ इसमें एक अच्छी बात यह है कि जब भी हम बाबर के युद्ध याद करने होते हैं हमें, तो बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 26, 27, 28 और 29, ठीक है। यहाँ पे आपका हो गया 26, 27, 28, 29। अब यहाँ पे क्या है, आपको याद कैसे करना है इसे कि दो तरह से यहाँ पे एक फार्मूला लिख दिया गया है, पान खा चल घर। अब इसमें पान खा चल घर हो सकता है या आप लोग इसे इस तरह से भी याद कर सकते हैं, पानी पी खाना खा चल घर। तो इस तरह से आप लोग याद कर सकते हैं। पानी या पान से आपको याद हो जाएगा पानीपत का फर्स्ट जो युद्ध हुआ था, खानवा का युद्ध, चल से चंदेरी का युद्ध, घर से घाघरा का युद्ध। यहाँ पे जो फॉर्मूला है वो मैंने लिखा नहीं है, आप लोगों को बस खुद आपको नोट डाउन करना है, तो आप लोग नोट डाउन इसे ज़रूर कर लीजिए। जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा है कि आप जब भी क्लास लें आपके हाथ में पेन और नोटबुक ज़रूर होनी चाहिए। कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो बीच में बताई जाती हैं। तो जो आपका होगा फॉर्मूला होगा वो होगा आपका इमली राई में आई। ये मैंने फॉर्मूला बनाया था, तो मुझे एग्जैक्टली यही दिमाग में आया था और बहुत मुझे अच्छा लगा, इम्प्रेसिव बना था। तो इमली राई में आई, इमली देखो इमली से आपका इब्राहिम लोदी हो गया, राणा सांगा हो गया, राई में आई, आई से आपका अफगान है, ठीक है। अब नुसरत शाह जो था वो अफगान था, तो आपका अफगान ज़्यादातर ये नुसरत शाह की जगह ये पूछा जाता है कि अफगानों के साथ उसकी लड़ाई हुई थी। तो आप इसे किस तरह से लिखेंगे, आप लोगों को लिखना है पान खा चल घर, उसके आप नीचे लिखेंगे इमली राई में आई। और फिर इसके बाद इमली राई में आई और उसके बाद आप लोग लिख देंगे twenty six, twenty seven, twenty eight और ट्वेंटी नाइन। अब इसमें आपके क्या हो गए, सारे जो आपके बाबर से रिलेटेड चीज़ें हैं वो ऑलरेडी आपका तीनों चीज़ें इसमें आ चुकी हैं। तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर नोट डाउन ज़रूर कर लीजिए, प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना इसे। तो चलिए अब आगे चलते हैं। उसके बाद आता है हुमायूं। हुमायूं नसीरुद्दीन हुमायूं इसका नाम था। अब जैसे हमें पता है कि थर्टी तक तो बाबर था, तो ये कब तक रहा, फिफ्टी सिक्स तक रहा, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स और फिफ्टी सिक्स आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा सा आ, एक रीजनिंग टाइप आप बना सकते हैं कि आप देखेंगे ट्वेंटी सिक्स से थर्टी तक, फिर थर्टी से कहाँ तक आ गया आपका, थर्टी से जो था फिफ्टी सिक्स तक चल रहा है, ठीक है। तो आप इस इस तरह से आप लोगों को याद करते हुए चलना है इसको। हिंदुस्तान के सिंहासन पर जो हुमायूं बैठा था वो फिफ्टीन थर्टी को बैठा। उसने भी, इसने भी चार चार युद्ध जीते थे, चार युद्ध लड़े थे, ये भी आप लोग लिख लीजिए। शायद इसमें फॉर्मूला इसमें लिखा नहीं है, लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि जो हुमायूं है, ठीक है, हुमायूं के लिए कोई बोल रहा है कि दे चार बिल सर या दो, इस तरह से कर लीजिए आप, दो चार बिल सर, ठीक है, दो चार बिल सर, ये फॉर्मूला भी मैंने खुद ही बनाया था। आ, कुछ फॉर्मूले ये होते हैं कि कलेक्शन किए जाते हैं, कुछ फॉर्मूले आप लोगों के लिए मैं खुद बनाता हूँ। तो होपफुली ये आपको बहुत जल्दी याद हो जाएगा क्योंकि आ, बहुत स्ट्राइकिंग था। तो दो चार बिल सर, जब भी बिल की बात आएगी तो आपको याद रखना है कि हुमायूं से रिलेटेड है, दो चार बिल सर, ठीक है। तो ये हो गया आपका देवरा का युद्ध, ठीक है, तो देवरा का युद्ध हो गया, चार से आपका चौसा का युद्ध हो गया, उसके बाद बिलग्राम का हो गया और फिर सरहिंद का हो गया। तो इसे हम एक एक करके देखेंगे। तो इसमें चौसा का युद्ध लिखा हुआ है, तो देवरा का आप लोग लिख लीजिए कि जो देवरा का युद्ध हुआ था वो 1531 में हुआ था। तो इतना याद रखिए कि जैसे 30 में वो सिंहासन पर बैठा था तो हुमायूं की जो लाइफ रही वो बड़ी उबड़ खाबड़ी रही, या हम कहें कि ऊंच नीच उसमें होता रहा और बहुत सुख सुख के साथ उसमें राज नहीं किया, बहुत सारे युद्ध लड़ता रहा। तो जैसे ही उसे सिंहासन मिला थर्टी में, तो उसे क्या हो गया, थर्टी वन में उसका, उसकी, उसका युद्ध हुआ, देवरा का युद्ध। और देवरा का युद्ध जो हुआ था उसका अफगानों के साथ में हुआ था।
उसके बाद दूसरा है, और अफगान हार गए थे और हुमायूं की इसमें जीत हो गई थी। उसके बाद आता है आपका थर्टी नाइन में, थर्टी नाइन में चौसा का युद्ध हुआ था। चौसा का युद्ध हुमायूं के, हुमायूं का जो हुआ था, यहाँ पे प्लस की जगह अगर आप इस तरह से इसे रखेंगे ज़्यादा बेटर रहेगा कि हुमायूं और शेरशाह सूरी का युद्ध हुआ था और इसमें शेरशाह सूरी की विजय हो गई थी। फिर उसके बाद दोबारा क्या होता है, लेकिन पूरी तरह से जो था हुमायूं वो हारा नहीं था। दोबारा जो है फोर्टी में युद्ध हुआ बिलग्राम का, जो मैंने कहा दो चार बिल सर, तो बिलग्राम आप लोगों को याद रहेगा। कन्नौज का युद्ध इसे कहा जाता है। हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में हुआ और शेरशाह सूरी क्या हो गया, इसमें जीत गया। तो इसके बाद जो हुमायूं था वो वहाँ से भाग गया फोर्टी में और वो चला गया आपका इराक। कहाँ चला गया? इराक। तो वहाँ उसने निर्वासित जीवन बिताया, मीन्स वहाँ छुप के रहने लगा। और जो शेरशाह सूरी था वो चालीस में क्या हो गया, उसको हिंदुस्तान का पूरा शासन मिल गया और उसने अपना नाम शेरशाह सूरी के नाम से स्टार्ट कर दिया। पचपन में फिर से फिफ्टीन फिफ्टी फाइव में सरहिंद का युद्ध हुआ था और सरहिंद का युद्ध फिर से मुगल और अफगानों के बीच में हुआ और इसमें जो मुगल थे वो जीत गए। तो फिर से क्या हुआ, हुमायूं वापस आ गया और वो भारत का सम्राट बन गया। लेकिन एक ही साल बाद, मैंने कहा ना कि प्लस वन के बाद ही वो क्या हुआ, पुस्तकालय से गिरकर उसकी मृत्यु हो गई। अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा मुगल शासक है जिसका पुस्तकालय से गिर के मृत्यु हुई, तो वो था आपका हुमायूं। मैंने आप लोगों को कहा सबसे पहले आप लोगों को क्या पूछा जाएगा कि जो सम्राट थे वो कौन-कौन थे, वो कब से कब तक रहे, मीन्स टाइम ड्यूरेशन पूछा जाएगा। उनकी कुछ आत्मकथाएँ हैं वो मैं आप लोगों को बताता जा रहा हूँ और साथ में बताऊँगा। और इसके अलावा जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है आपका स्थापत्य। स्थापत्य का मतलब कि जो चीज़ें बनाई उन लोगों ने और जैसे कुछ महल बना दिए। उसके अलावा जो है कुछ बुक्स के बारे में मैं बता चुका हूँ, आत्मकथा। और हाँ, जो इम्पोर्टेंट है वो है आपके युद्ध। और इनके क्या है, कभी-कभी आपको इसकी डेट पूछी जाएगी, ईयर पूछे जाएंगे कब कब, और कौन जीता ये भी पूछा जाता है। तो इसलिए हम साथ-साथ में चल रहे हैं। ये आपको एक क्लियर कट आइडिया होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है और हमें याद क्या रखना है, ठीक है। अब चलते हैं, हुमायूं की मृत्यु हो गई। शेरशाह सूरी जो है, शेरशाह सूरी के बारे में हमने देखा था कि जो फोर्टी में, फोर्टी का बिलग्राम का जो युद्ध हुआ था, ठीक है, दो चार बिल सर, तो आप लोग इस तरह से याद भी रख सकते हैं कि जो बिल था वो चालीस रुपये का बिल था, ठीक है। बिल कितने का था?
चालीस रुपए का बिल था। माइनस वन करेंगे थर्टी नाइन याद हो जाएगा आप लोगों को, ठीक है। बिलग्राम के ऊपर क्या था, चौसा का युद्ध था। देखिए इस तरह से आप लोग याद रखिए इसको कि हम, मैंने कहा था आपको कि दो चार बिल सर, ठीक है। तो ये चार युद्ध आप लोगों को याद हो गए होंगे अभी अभी, और मुझे लगता है कि ये हमेशा याद भी रहेंगे। तो आप लोगों को याद कहाँ से करना है इसको, यहाँ से चालीस का, ठीक है, कि बिल कितने रुपए का था, चालीस रुपए का था। तो चालीस के ऊपर आपका सीधे थर्टी नाइन है। और मैंने कहा था कि आप लोगों का क्या है कि जो हुमायूं था उसने तुरंत इस युद्ध को लड़ा था, एक साल के बाद तुरंत इसको लड़ दिया था इस युद्ध को। और उसके बाद जो सरहिंद का युद्ध था उसके बाद वो दोबारा जीत के वापस तो आया, लेकिन प्लस वन करेंगे तो फिफ्टी सिक्स हो गया। फिफ्टी सिक्स में वो मर गया था फिसल के सीढ़ियों से। तो क्या था, दो चार बिलसर में आप लोगों को इस तरह से आप लोगों को ये हमेशा याद रहेंगे। जैसे आप अभी आंखें बंद करेंगे और सोचेंगे कि बिल कितने रुपए का है, तो फोर्टी रुपये का है। फोर्टी रुपये के आप माइनस वन कीजिए, थर्टी नाइन हो जाएगा। आप लोगों को दो जो फर्स्ट था देवर, ठीक है, आप इस तरह से भी इसको बना सकते हैं कि देवर के चार बिलसर, ठीक है, लेकिन उसमें एक एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा, इसलिए आप दो चार बिलसर ही कीजिए इसको। तो जो देवरा का युद्ध था उसमें क्या था आपका, वो तुरंत उसने लड़ा था। तो ये चारों आप लोगों को होपफुली याद हो गए होंगे। अब हुआ ये कि जो 1540 है और 45 तक कौन रहा, शेरशाह सूरी रहा था। इसका बचपन का नाम पूछा जाता है, वो था आपका फरीद, ठीक है। और क्योंकि कहा जाता है कि ये शेर के साथ खेलना शुरू कर दिया था इसने, इसका इसका नाम चेंज करके शेर खां भी हो गया था, या उसका नाम एक एक्स्ट्रा नाम रख दिया था शेर खां। चालीस में हमने देखा कि जो बिलग्राम का युद्ध जीत लिया था, और उसने जब बिल बिलग्राम का युद्ध जीता था तो वहाँ से उसने अपना नाम शेरशाह सूरी की उपाधि उसने धारण की थी। 1545 में कालिंजर अभियान के द्वारा दौरान बारूद के विस्फोट में इसकी मृत्यु हो गई थी। तो कौन सा, ये भी पूछा जाता है कि कालिंजर के अभियान के तहत जब वहाँ पे क्या हुआ था, बारूद का विस्फोट हुआ था, तो क्या हुआ था, आ, उसकी मृत्यु हो गई थी। इसके कुछ काम हैं, कार्य हैं, वो आप लोगों को याद रखने हैं। स्वर्ण, चांदी तथा तांबे के प्रमाणित सिक्कों का जो प्रचलन किया था शुरू, वो किसने किया था आपका, शेरशाह सूरी ने किया था। कृषि योग्य भूमि के मापन के लिए सिकंदरी गज का उपयोग किया था इसने, सिकंदरी गज, ठीक है, इसको हमने पीछे देखा था। और इसने जो शुरू किया था, शेरशाह सूरी ने सिकंदरी गज का यूज किया था, ऑलराइट।
सिकंदरी गज जो था वो बनाया किसने था? वो बनाया था आपका सिकंदर लोदी ने। पीछे आप देखेंगे पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा होगा कि सिकंदर लोदी ने इसे सिकंदरी गज को बनाया था, गजे सिकंदरी बोलते थे इसको। लेकिन जो यूज़ किया था कृषि योग्य भूमि को नापने के लिए, वो किसने यूज़ किया था? शेरशाह सूरी ने। सड़कों का निर्माण किया, ग्रांड ट्रंक रोड जो है, और बंगाल के गांव से लाहौर तक ये चलती है। ठीक है, तो ग्रांड ट्रंक रोड ही पूछा जाता है आप लोगों को कि ग्रांड ट्रंक रोड का जो निर्माण करवाया था वो किसने करवाया था। दिल्ली में पुराना किला का निर्माण करवाया था और इसी पुराना किला के अंदर एक किला ए कोहना भी मस्जिद है। तो पूछा जाता है जो किला ए कोहना मस्जिद है वो कहाँ पर है, और इसका जो मकबरा है शेरशाह सूरी का वो शाहबाद के सासाराम में है। ठीक है, तो आपको इस तरह से याद रखना है इसे, शेर शाह, ठीक है, तो शाहबाद तो हो गया की सास, शेरशाह सूरी की सास, तो सासाराम। ठीक है, इस तरह से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। तो इसके बाद आप लोगों का ये दो तीन तो हम कर चुके हैं, आपका जो है बाबर हो गया, हुमायूं हो गया और शेरशाह सूरी हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी जो है मुगल काल को पूरा कंप्लीट करेंगे। तो आप लोगों को आज जो है बेसिक चीज़ आप लोगों को इसकी बिल्कुल क्लियर हो जानी चाहिए। ये सारी चीज़ आप लोग रट लीजिए जितनी चीज़ें हैं, और इसके साथ आप अन्य क्लास लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।